आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे जो केस हुआ है unnao में। अब बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं, क्या है हम इस लेक्चर में जानेंगे। सेंसिटिव टॉपिक है, आराम से सुनिएगा। ये हमारी Test Series है, आप इसको ज़रूर अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, आप मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। बहुत लोग बोल रहे थे सर आप ट्रैवल नहीं कर रहे हो, मार्च से ट्रैवल करूँगा यार, फरवरी तो पूरा बीमारी में ही चला गया। तो 17 फरवरी को हुआ क्या, तीन, तीन बहनें, रीना 17 साल की, उसकी छोटी बहन खुशबू और उसकी कजन सीता 16 साल की। आप देख ही सकते हैं, एक 17 साल की रीना, उसकी छोटी बहन खुशबू जो कि 13 साल की थी और उसकी कजन सीता 16 साल की थी। वो गए थे फॉडर कलेक्ट करने अपने कैटल्स के लिए, चारा जो होता है, ठीक है, मवेशी चारा खाते हैं, तो उनके लिए चारा कलेक्ट करने गए थे uttar pradesh के unnao डिस्ट्रिक्ट में। लखनऊ में रहता हूं, unnao यहां से लगभग, अ, 50 किलोमीटर दूर है, कानपुर से और पास है, 25-30 किलोमीटर दूर। तो कानपुर और लखनऊ के बीच में आता है unnao. तो unnao डिस्ट्रिक्ट में यह घटना हुई है, लेकिन सुबह गए, शाम तक वापस नहीं आए। अब उनकी फैमिली वाले चिंतित कि कहां पे गए ये लोग। उसके बाद उनकी फैमिली उनको ढूंढने को निकल गई और ultimately they were found in mustard field. वो सरसों के खेत में मिली, उनके मुंह से झाग निकल रहा था। अब दोस्तों ये है इशू, ये हुआ। अब ऐसा हुआ क्यों? क्या इनके साथ कोई ऐसी घटना हुई जो नहीं होनी चाहिए थी? क्या ये नेचुरल डेथ है? सबसे पहले हम वर्जन्स को देख लेते हैं, कौन क्या कह रहा है। जब हम खुशबू और सीता को डॉक्टर के पास ले गए लोकल हेल्थ सेंटर पे, तो डॉक्टर ने बोला कि अब ये जीवित नहीं है, ये खत्म हो चुकी है। रीना को कानपुर रीजेंसी हॉस्पिटल में ले जाया गया और अभी उसकी क्रिटिकल कंडीशन है। जो लड़कियों की फैमिली है, they are actually from Pal community which is classified as a schedule caste. तो जो कम्युनिटी है लड़कियों की, एससीज है, they are actually SCs, schedule caste में आती है। अब जो रीना की मां है उषा की, उषा ने यह बताया है। अब देखिए यहां पे बेसिकली हम तीन वर्जन्स को देखेंगे। सबसे पहले उषा की, मतलब जो रीना की मां है वो क्या कह रही है, उषा, ध्यान दीजिएगा, रीना इसमें सबसे बड़ी तीन लड़कियां थी, ठीक है, जिसमें दो की डेथ हो गई है और एक क्रिटिकल कंडीशन में। सबसे बड़ी थी रीना, जिसको कानपुर के रीजेंसी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। तो उसकी मां ये कह रही है कि मेरी बेटी के हाथ पैर बंधे नहीं थे, उसका दुपट्टा जो है that was completely was in place. ये रीना की मां का कहना है जो उषा है। लेकिन रीना, उषा के बेटे का कहना है कि जो राजू है जिसका नाम है, वो कह रहा है कि नहीं, हाथ और बै-, पैर जो है वो बंधे हुए थे। और राजू का जो वर्जन है, रविंद्र कुमार जो कि डीएम है unnao के, उसने भी कंफर्म किया है।
साथ ही साथ ये भी बताना बत, मतलब कहना है, देखिए ये जो पूरी घटना है ना, जो unnao की बाबूराह विलेज है, वहां की घटना है, वहां पे ये रहती थी, असोहा ब्लॉक के बाबूराह विलेज में रहती थी ये। लगभग शाम को तीन बजे, देखिए तीनों लड़कियां जो है वो साथ में ही रहती थी, और शाम को तीन बजे तीनों फील्ड पे गई। तीनों बहुत अच्छी थी पढ़ने में। रीना जो है उसने हाल ही में अपनी दसवीं का exam पास किया था और तीनों ही एक दूसरे के साथ ही रहती थी। तो तीनों जो है वो गई फील्ड पे, बगल से चिप्स खरीदे, बगल में एक दुकान थी, और यहां पे जो राजू की बीवी थी, ये आप देख सकते हैं, ये बेसिकली इनके भाई का कहना है कि जो, और भाई जो है वो बोल रहा है कि सीबीआई जांच होनी चाहिए, कि जो हाथ और पैर थे दे वर एक्चुअली टाइड। जब हमने लड़कियों को देखा तो उनके हाथ पैर बंधे हुए थे। अभी मैं बताऊंगा पुलिस का क्या कहना है, डॉक्टर का क्या कहना है। लेकिन दोस्तों हुआ क्या कि जब ये लोग छह बजे तक वापस नहीं लौटी, शाम हो गई, इतनी देर तो लगती नहीं है, तो जो राजू की पत्नी थी रानी ने, उसने बोला कि जाके ढूंढो, अपने भाई से बोला, और उसके बाद फिर इस कंडीशन में मिली। अच्छा, अब डॉक्टर का क्या कहना है? हालांकि हाँ, एक और चीज देखिए, इस ये जो पूरी घटना है ना, हर दिन कुछ ना कुछ डेवलपमेंट होता जा रहा है। पुलिस ने पहले एफआईआर दर्ज नहीं की, पुलिस ने इसलिए एफआईआर दर्ज नहीं की, उसने बोला देखिए यहां पे फैमिली जो, देखिए दो सगी बहनें और एक कजन थी, तो जो दूसरे की मां है उसने ये बोला है, उनकी फैमिली ने ये आरोप लगाए हैं कि हमारी बेटी को, हमारी बच्ची को सेक्सुअली असॉल्ट किया गया था। लेकिन पुलिस ने, पुलिस के एफआईआर में ये नहीं है, क्योंकि पुलिस ने ये बोला था कि एक बार पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ जाए उसके बाद हम इसकी जांच कर लेंगे, उसके बाद हम एफआईआर दर्ज करेंगे। अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट में यह है कि कोई भी एक्सटर्नल इंजुरी नहीं थी। दो ही कंडीशन है ना, पहली तो उनके साथ कुछ ऐसी घटना हुई, सेक्सुअल असॉल्ट हुआ, अभी इस पे भी हम आएंगे, गिरफ्तारी भी हो गई है भैया इस केस में, अभी हम उसमें भी आएंगे। तो डॉक्टर का क्या कहना है, ये तो फैमिली की बात हो गई। डॉक्टर, जैसे ही ये घटना हुई तीनों लड़कियों को कम्युनिटी हेल्थ सेंटर ले जाया गया, तो वहां पे डॉक्टर ने बोला कि देखिए खुशबू और सीता जो हैं उनकी तो मौत हो चुकी थी, खुशबू और सीता की तो मौत हो चुकी थी, जैसे ही वो मेरे पास आई दोनों मौत, दोनों मर गई थी, लेकिन रीना की सांसें चल रही थी और बहुत ही तेजी से सांसें चल रही थी, और रीना की जो पुतलियां थी वो कम, they were completely in dilated form, her pupils जो उनकी पुतलियां थी वर इन अ डायलेटेड, चढ़ी हुई थी, डायलेटेड स्टेट। और ये डॉक्टर ने रात में साढ़े आठ बजे साइन किया और लोकल पुलिस स्टेशन को ये बताया भी। पुलिस क्या कह रही है? पुलिस ये बोल रही है कि जब उनसे पूछा कि क्या वाकई में लड़कियों, लड़कियां बंधी, देखिए अगर लड़कियां बंधी हुई मिली इसका मतलब उनके साथ सेक्सुअल असॉल्ट हुआ होगा, ऐसी पॉसिबिलिटी है, तभी तो भाई वो बंधी हुई मिली है, वरना क्यों मिलती। तो जब पुलिस से मिला, पूछा ये बात, तो पुलिस ने बोला कि जब हम वहां पे पहुंचे तो हमको ऐसा कुछ भी नहीं दिखा। वैसे आपको बता दूं कि दोनों बच्चियों के, बहुत अनफॉर्चुनेट घटना है ये, दोनों बच्चियों के अन, अंतिम संस्कार जो है वो कर दिया गया, ठीक है।
तो जो लास्ट रिचुअल्स होते हैं वो सब हो गए हैं और बहुत हाई सिक्योरिटी थी, पुलिस मौजूद थी वहां पे ताकि कोई ऐसी घटना ना हो जाए। तो पुलिस ने यह बोला है कि हमको ऐसी कोई भी चीज नहीं मिली है, है ना। और जो भी यहां पे फैमिली मेंबर्स ने बताया है हम उसकी जांच कर रहे हैं। लेकिन दो, दोस्तों जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है, अभी कल की ही बात है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ऐसा कुछ भी नहीं, एक्सटर्नल इंजुरी मार्क्स नहीं मिले हैं। और जो डॉक्टर ने लिखा है तो इन्होंने बोला कि जो उनके मुंह से स्मेल आ रही थी, ये पॉइजनिंग का केस है कि इनको किसी ने जहर दिया होगा। सेक्सुअल असॉल्ट जहां तक है नहीं हुआ है, लेकिन हां जब अगर बच्चियों की मौत हुई है, क्योंकि दोस्तों यहां पे फैमिली मेंबर ने भी यह बोला है कि उसके मुंह से झाग निकल रहा था, that means poison दिया गया है। तो अब दोस्तों हम देखते हैं कि यहां पे अरेस्ट, ये हमने सबके वर्जन देख लिए, आगे कैसे केस बढ़ा, ये सब दोस्तों कल के दिन बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुआ केस में। तो यहां पे जिसको अरेस्ट किया गया है लक्ष्मी सिंह, जो कि आईजी है लखनऊ रेंज की, वो बताती हैं कि हमने विनय को अरेस्ट किया। अब ये विनय कौन है? विनय जो है वन साइडेड लव करता था इनमें से एक लड़कियों से। अब दोस्तों ऐसा है कि दोनों की ही खेत जो है वो अगल बगल थे, लॉकडाउन था, दोनों में बातचीत शुरू हुई और विनय ने, ये विनय ने खुद बताया, तीन को गिरफ्तार किया गया जिसमें एक माइनर है और इसमें मेन अक्यूज्ड है विनय। तो उसने बताया कि मैं प्यार करने लगा था, लेकिन ये वन साइडेड लव था, मैंने बार बार कोशिश की कि वो मुझे नंबर दे दे, उसने मुझे अपना फोन नंबर नहीं दिया, तो मैंने इंसेक्टिसाइड से भरा हुआ पानी पिला दिया। देखिए ये सब बोल रहे हैं कि जब फर्स्ट इंस्टेंट में हमने देखा तो ये पॉइजन का ही केस लगा, तो इंसेक्टिसाइड से भरा हुआ पानी जो है वो पिला दिया और उसके बाद दो की तो मौत हो गई और एक जो है कॉन्शियस। हालांकि देखिए जो रीना है, जो सबसे बड़ी है, जो बच गई है, उसकी कंडीशन स्टेबल है, तो अभी जब वो प्रॉपर होश में आएगी तो वो खुद ही सब बता देगी कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। लेकिन पुलिस ने, देखिए यहां पे कॉन्फ्लिक्टिंग के क्लेम्स है ना, फैमिली बोल रही है, एक फैमिली का मेंबर बोल रहा है कि यहां पे आ, ऐसा था कि उनको मतलब बांधा गया था, उनके हाथ पैर बंधे हुए थे, और एक फैमिली का मेंबर बोल रहा है कि हाथ पैर बंधे नहीं थे, तो कॉन्फ्लिक्टिंग क्लेम्स हैं। लेकिन जब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई और डॉक्टर के नोट से फिलहाल यह बोला जा रहा है, ठीक है, अभी हालांकि इसकी भी जांच होगी, वेरिफिकेशन होगा, फिलहाल यही है कि इनको पॉइजन ही दिया होगा। लेकिन इसमें पॉलिटिक्स शुरू हो गई है। अखिलेश यादव ने भी ट्वीट किया है और उसके बाद आरोप लगाए कि पहले हाथरस और उसके बाद अब ये, और उसके बाद फिर दोस्तों अब ये तो खैर मुद्दा बड़ा है और बहुत ही ज्यादा अनफॉर्चुनेट इवेंट है। लॉ एंड ऑर्डर एक बार फिर पुलिस, यूपी पुलिस के लॉ एंड ऑर्डर पे फिर से सवाल उठाए गए हैं। yogi adityanath ने यहां पे पल पल की जानकारी मांगी है। परिवार जो है वो बोल रहा है सीबीआई इन्वेस्टिगेशन हो। फिलहाल दोस्तों जो भी चीज अभी चल रही है मैंने सब कुछ आपको समराइज करके यहां पे बता दिया है, और कुछ भी पता चलेगा तो मैं आपको बताऊंगा, कोई भी अगर डेवलपमेंट होगी। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, 13,300 सब्सक्राइबर, आप इसी को ही ज्वाइन करिएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.